राज्तान विदानसवा की 119 सीटों पर रिजल्ट की गोशना हो गई लेकन इन सीटों में सबसे होड सीट बाड मेर की सीव विदानसवा सीट थी देश बार के लोगों की निगा इस सीट पर एक्यूई थी क्योंकि या पूर छात्राम अध्यक्ष और यह ओने था रविन सिंग बाटी बीजेपी से बागी होकर चुनाव लड़ रहे थे चुनाव रोचक तब हो गया चबी सीट पर 26 साल की हुआ और 24 साल एक बज़र्ट साथ कॉंगर्स के बागी और बीजेपी पूर विदाक साइथ बीजेपी प्रत्य से या से चुनाव लड़ रहे थे इत्यासे पहली बार दोनरे लोग बीच मकाबला हुआ और 56 साल एक पहली बार नर्दिलिय उम्मी दोर्व रविन सिंग बाटी ने जीत हासिल की है बाड़ मेर जिले की साथ विदानसव सीटों पर बागियों ने बीजेपीर कॉंगर्स के समीकरण बिगाड दिये यही काराने की बाड़ मेर ओर सीव सीट पर बीजेपी की जमानत जपता हुगई पूरु चात्रंग अध्यक्ष रविन सिंग बाटी सीव विदानसवा से बीटे करें भी एक साल से तैयारी कर रहे थी और बीजेपी ज़यन करने के मैज नो दिन तक सीव सीट से वे टिकेट मांग रहे थी लेकर टिकेट नहीं मिलने पर बागी ओकर चुनाओ मैदान मुत्रे और इसके बाद 56 साल में पहली बार विदानसवा सीट पर निर्दलिये जीत कर अपना दमखाम दिखा दिया झाल आपदा वे थी आपना दिर्दा नहीं मिलने बार झाल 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 झाल